Hey guys welcome back to Sartaz sir ki class. यार आज की वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो नई नई इंग्लिश बोलना सीख रहे हैं और उन लोगों के लिए भी है जिनको फर्राटेदार इंग्लिश बोलनी आती है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपकी इंग्लिश में होने वाली छोटी छोटी गलतियां बताने वाला हूं और उनका सॉल्यूशन भी बताऊंगा। ये वो गलतियां हैं जो नॉर्मल बंदा तो बोलता ही बोलता, अच्छी खासी इंग्लिश बोलने वाले भी करते हैं गलतियां। तो आपको इन गलतियों के बारे में पता होना चाहिए ताकि अगर आप कर चुके हैं तो रिपीट ना करें, और अगर कभी ऐसी गलती की नहीं है तो वेल एंड गुड, फ्यूचर में होगी नहीं। और अगर आपको ये ऑलरेडी पता थी तो खुद पे प्राउड फील करना, वाह ये तो हमें पता थी, ये क्या है, मेरी वीडियो तो देख लेना प्लीज हर हाल में। अब ये कॉमन एरर्स, वो भी एक दो नहीं पूरे एक दर्जन यानी कि बारह सीखने के लिए उनके सॉल्यूशन के साथ। इस वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। गाइस वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी, और वो ये कि मैं अपने Spotify podcast learn English with Sartaj पर हर एमडब्ल्यूएफ यानी कि मंडे, वेडनेसडे और फ्राइडे को एक्सक्लूसिव सीरीज अपलोड करता हूं, जिससे सुनकर आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। और मेरा ये पॉडकास्ट बिल्कुल फ्री है। पॉडकास्ट समझते हैं ना आप, एक ऑडियो प्लेटफॉर्म जहां पर आप मुझे सुनकर अंग्रेजी सीख सकते हैं। सो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाइए क्लिक कीजिए, Spotify एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां पर सर्च कीजिए मेरा podcast learn English with Sartaj और उसे फॉलो कर लीजिए। और हां, वहां पर एक बेल आइकन भी होगा, उसे भी दबा दीजिए। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। और आज के दिन मैं आपको सिखाता हूं बारह ऐसी बड़ी बड़ी गलतियां जो दिखने में तो बड़ी टुच्ची छोटी छोटी सी होती हैं, लेकिन इंग्लिश को तबाह और बर्बाद कर देती हैं। तो इसीलिए मैंने बड़ी गलतियां कह रहा हूं। तो एक एक करके सुनते हैं, देखते हैं, और आप इन्हें कभी रिपीट मत कीजिएगा प्लीज। अब ध्यान से सुनिए। पहला वाला है I have a good news for you. I have a good news for you. इसका हिंदी में मतलब होता है कि मेरे पास आपके लिए एक बहुत अच्छी खबर है, है ना। जब कोई अच्छी खबर होती है, अरे अरे I have a good news for you, मेरे पास आपके लिए एक अच्छी खबर है। या ऐसे भी करते हैं, आई हैव आई हैव जो है good news, I have a good news, मेरे पास एक अच्छी खबर है, एक अच्छी खबर है। तो हिंदी में तो हम एक बोल देते हैं, लेकिन अंग्रेजी में आपको बताऊं कि न्यूज के साथ इस सेंटेंस में ए लगाना रॉन्ग है भैया। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ओए मैं नहीं कह रहा हूं भैया, कहां है सारे, तुमने स्क्रिप्ट दी थी लिख के। अरे भैया ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये एक्चुअली में ग्रामेटिकली एरर है। आप इसे गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं। इसका सही वर्जन होगा I have good news for you, I have good news for you, ऐसे होगा। तो अगली बार I have a good news नहीं, आई हैव गुड न्यूज, ऐसे न्यूज के साथ ये ए पे मत लगाना, सही है लगा देना, क्या है मुझे क्या जा रहा है। आओ नेक्स्ट वाला देखें। और भैया नेक्स्ट वाला है I live in Lajpat Nagar. I live in Lajpat Nagar. इसका हिंदी में मतलब है कि मैं Laajpatnagar में रहता हूं। नहीं नहीं मैं नहीं रहता हूं, इधर एग्जांपल लिया मैंने। अब यहां पे क्या गलती है भैया, Laajpatnagar दिल्ली में एक जगह है, तो I live in Lajpat Nagar नहीं बोलेंगे तो क्या बोलेंगे? या Laajpatnagar की जगह जो भी आप अपने जगह का नाम लगाना चाहें, जिस भी इलाके इलाके से आप रहते हैं, तो यही तो बोलेंगे, लेकिन ये गलत है। इसके लिए आपको ग्रामर का एक रूल समझना होगा कि जब भी हम देश या राज्य या शहर की बात करते हैं तो इन लगाते हैं, लेकिन छोटे कस्बे या गांव की बात करते हैं या इलाके की बात करते हैं तो इन नहीं, एट लगाते हैं, यही गलती है इसमें सबसे बड़ी। So I live in Laajpatnagar नहीं, I live at Lajpat Nagar, ये होगा। I live at Lajpat Nagar, I live at Lajpat Nagar, ऐसे। अब आप दिल्ली में कोई छोटे छोटे इलाके ढूंढिए, महारानी बाग, साउथ एक्स, Laajpatnagar और अब समझ में नहीं आ रहा तो क्या करूं, ये निकलेगा मुंह से। अब अपने वाले इलाके के बारे में सोचो, नहीं दिल्ली में ही नहीं, कहीं भी, भी मुंबई में, हरियाणा में, गाजियाबाद में, अपने इलाके के बारे में बताएं तो भैया इन नहीं, एट नहीं, मैंने ठेका नहीं रखा भाई, इंग्लिश का रूल है, मैं क्या, मुझे मुझे क्यों घूर के देख रहे हो। नेक्स्ट वाला देखें, और भैया नेक्स्ट वाला है I like dance, I like dance, मुझे डांस पसंद है। अब कोई नाच रहा था, किसी ने पूछा नाच, आपको नाचना आता है? नहीं मुझे नाचना नहीं आता, बट I like dance, लेकिन मुझे डांस क्यों कर रहा हूं मैं, लेकिन मुझे डांस पसंद है। ये गलत है, I like dance बिल्कुल नहीं। डांस अपने आप में एक वर्ब है, और जब भी हम किसी क्रिया यानी वर्ब का प्रयोग करते हैं तो जेरेंड और इन्फिनेटिव स्टाइल में, कहां तुम तुम नहीं समझोगे जेरेंड इन्फिनेटिव, देसी भाषा में समझाता हूं। जब भी हम किसी वर्ब का प्रयोग टेंस से हटके करते हैं तो या तो उससे पहले टू चिपकाओ या उस ससुरे में आईएनजी लगाओ, तभी सही माना जाएगा। दो तरीकों से होगा, तीसरा तरीका कोई भी सब ये गलत है। सो I like dance नहीं, I like dancing ऐसे होगा, या फिर आप टू लगाइए इसमें, I like to dance, तब सही होगा ये। सो dancing कर देते हैं, I like dancing, ऐसे I like cooking, I like driving, I like watching video Sartaz sir की। चलो खैर नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है which is your favourite colour, which is your favourite colour. अब इसमें क्या गलती हो, ये तो मैं बचपन से ही बोलता हूं, which is your favourite colour, आपका प्रिय रंग कौन सा है, आपको कौन सा रंग ज्यादा अच्छा लगता है। भाई ये सही है ना। देखिए यहां पे अब एक चीज आपको बता दूं कि ये एक्चुअली में सही है, लेकिन जब हम डीप ग्रामर में जाते हैं, बोले तो डार्क ग्रामर बहुत खतरनाक वाली, तो वहां पे ये सेंटेंस वीक कहलाता है। वीक का मतलब होता है हाँ, ठीक है यूज कर लो, लेकिन सही नहीं है ये, ऐसे वाला ये होता है वीक। एक तो होता है बिल्कुल ही गलत, ना ना यूज मत करियो, इसमें थोड़ी सी छूट दे रखी है, कर लो ठीक है, लेकिन गलत है। लेकिन यहां पे जब ग्रामेटिकली गलत है तो आपको इसका सही वर्जन भी पता होना चाहिए। जब भी हम किसी से किसी का कोई प्रिय रंग, फेवरेट कलर पूछेंगे तो यानी which is your favourite colour, इसका सही ग्रामेटिकल तरीका होगा what colour do you like most. ओ भाई, ओ मैंने अंग्रेजों की तरह बोला ना, मैं बोलना नहीं चाह रहा था, लेकिन ये है ही ऐसा अपना। देखो मैं कितना सिंपल बोल रहा, I like water, देखो what colour do you like most, ओ भाई what colour do you like most, आपको सबसे ज्यादा कौन सा रंग अच्छा लगता है। इसमें एक तो ससुरा व्हाट ही सबसे ज्यादा दिमाग खराब कर रहा है कि ये क्यों आया, इसकी क्या जरूरत थी, ग्रामर है हम क्या करें बस। तो ये आप बोलिएगा जरूर। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है I am bore, I am bore. ये देखो अब यहां पे एक गलती हो जाती है, I am bore यानी मैं बोर हो रहा हूं, है ना। ओ कुछ लोग चिल्ला के कहेंगे अरे रुक जाओ, इसका हमें पता है, I am getting bore, I am getting bore, ये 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 तुम भी गलत।
इंग्लिश सही है, इनकी सफाई कराओ इंग्लिश की, इनकी गलत। देखो I am bore ये तो गलत है ही, इसे कभी ऐसे जब भी आप कह रहे हो ना मैं बोर हो रहा हूं, I am bore, I am bore नहीं बोलेंगे, ये बिल्कुल, ये तो निहायत ही गलत है, मतलब लानत ऐसी गलती पे, ये वो वाली है। अब अगर इसकी जगह हम बोले I am getting bore, तो ये भी आधा गलत है। सही होगा I am getting bored, D लगाना पड़ेगा भैया, बहुत फिल्म है इसकी लंबी, I am getting bored ऐसे। लेकिन यहाँ पे डी थोड़ा सा साइलेंट रखते, कान में खुजली हो रही है अभी बता रहा हूँ, यहाँ पे डी थोड़ा सा साइलेंट रखेंगे, I am getting bored ऐसे बोलेंगे तो थोड़ा स्टाइल मारेंगे ना, वो अंग्रेज वाले खाने पड़ते हैं ना। लेकिन लिखने लिखने में ध्यान रखना, इसकी स्पेलिंग बोर्ड लिखा जाता है, तो कभी सोचो नहीं बोर बोल ले तो बोर ही तो लिखेंगे, नहीं, तो ये भी ध्यान रखिएगा। जब मैं बोर हो रहा हूं, मेरा मन नहीं लग रहा, मेरा दिमाग खराब हो रहा है, I am getting bored ऐसे। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है I have an urgent work, I have an urgent work, work नहीं बे वर्क, हाँ I have an urgent work, इसका मतलब है मुझे कुछ जरूरी काम है, मुझे कुछ जरूरी काम आ गया है। यहां पर भी इसे ग्रामर ने कच्चा माना है, वीक माना है, यानी कि हाँ ठीक है यूज कर लो, लेकिन सही नहीं है ये, यानी कि ये ऑफिशियल नहीं है, बहुत अच्छा नहीं है। इसको अच्छा करके अगर आप बोलना चाहते हैं तो इसे ऐसे बोलिए, I have an urgent piece of work. देखिए पहले क्या कर रहा था, I have an urgent work, I have an urgent work. अब इसमें पीस ऑफ जोड़ दिया, वो थोड़ा सा स्टाइल मारने के लिए, वो होता है ना दुपट्टा नॉर्मल लिया बाजार से तो सादा सादा, फिर उसमें बेल ले और फिर उसमें सितारे ले, फिर उसमें उसकी जो है क्या नाम है तुरपाई भरपाई करा के वैसा सजा वजा के पहनो तो अलग ही लुक आता है। तो वही सीन यहाँ पे हो रहा है। यहाँ पे I have an urgent work की जगह I have an urgent piece of work. अब एक चीज वही है भैया, पीस ऑफ जोड़ने मक्खन पीस क्या जरूरत थी, पर लगाना पड़ेगा तो अगर आप अच्छी इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो, तो ये भी याद रखिएगा, common error दूर कीजिए, बढ़िया कीजिए इंग्लिश को। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है one monkey is on the tree, one monkey is on the tree. अब यहां पे इसकी हिंदी है कि एक बंदर है पेड़ के ऊपर, पेड़ के ऊपर एक बंदर है। आप जा रहे थे बंदर अंदर देख लिया, ओहो one monkey is on the tree, बेटा देखो वो रहा, वो रहा monkey, one monkey is on the tree, गलत है, ये इनकरेक्ट है। जब भी आप किसी चीज की लोकेशन कहीं पे बताते हैं, कोई चीज कहीं रखी हुई है, बैठी हुई है, तो ऐसे वाक्यों के लिए आप देयर का प्रयोग करते हैं। ये एक ही सिचुएशन मैंने आपको बताई है, रखी हुई है, और भी कई सिचुएशन होती है इसकी, कहीं मौजूद है कोई चीज, ठीक है, सिचुएटेड है, तो वहां देयर का प्रयोग करते हैं। So one monkey is on the tree नहीं, there is a monkey on the tree, there is a monkey on the tree, ऐसे बोलेंगे। कोई भी चीज कहीं पर रखी हो या कुछ भी, जैसे मेरी जेब में सौ रुपए हैं तो hundred rupees in my pocket नहीं, there is hundred rupee in my pocket, hundred rupee note in my pocket is लगाए ना, तो इस तरह से। तो ये भी याद रखिएगा भैया, common error है। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है today is my birthday, today is my birthday. अब इसमें क्या गलती है कि बर्थडे आज मेरा, मैं पैदा, ये गलती कर दी क्या? ये गलती नहीं है। Today is my birthday, इसका हिंदी में मतलब है कि आज मेरा जन्मदिन है, और ज्यादातर लोग जन्मदिन बताने के लिए ही तो बोलते हैं today is my birthday, आज मुझे गिफ्ट चाहिए, today is my birthday. देखिए यहां पे भी ये ठीक है, लेकिन ये वीक है, यानी कि ये स्ट्रांग नहीं है ग्रामेटिकली, क्योंकि ग्रामर कभी भी किसी भी जो है टाइम वगैरह को एज अ सब्जेक्ट जो है एक्सेप्ट नहीं करती है। तो यहाँ पे इसे हम इट के साथ बनाएँगे तो ज़्यादा अच्छा होगा। It's my birthday today, it's my birthday today. फिर से बता रहा हूं, टुडे इज बर्थडे अनग्रामेटिकल है, यानी कि सही है, रॉन्ग नहीं है। एक तो होता है रॉन्ग और एक होता है अनग्रामेटिकल। तो जो अनग्रामेटिकल होता है वो रॉन्ग नहीं होता, बस वो ग्रामर की नजरों से दफा हो चुका होता है, उसको कहते हैं निकल जाते रहा, हमारा कोई लेना देना नहीं है, दुनिया यूज करे तो करे। तो यहाँ पे टुडे इज माई बर्थडे नहीं, इट्स माई बर्थडे टुडे। तो आप संपत्ति के मालिक हो जाएंगे, ग्रामर कहेंगे हाँ ये हमारा ही बच्चा है, इसके नाम ही करेंगे हम सारी संपत्ति। तो सही है। नेक्स्ट वाला देखिए भैया, नेक्स्ट वाला है he killed him by a gun, he killed him by a gun. इसका हिंदी में मतलब होता है उसने उसे एक बंदूक से मार दिया। देखिए यहां पे इस सेंटेंस में कितनी बढ़िया चीज है कि बंदूक से मारा, नहीं ये बढ़िया नहीं है, मतलब इसमें से दे रखा है, ये बढ़िया चीज है। तो से के लिए हम क्या लगाएंगे, तो लगाएंगे बाई, बाई यानी गन के द्वारा मार दिया, by a gun, from a gun, ये दिमाग में आ रहा होगा। बाई, फ्रॉम, टू, फू सब बेकार है, पूरा सेंटेंस बर्बाद कर देंगे। He killed him by a gun नहीं, जब भी हम किसी हथियार या औजार के इस्तेमाल की बात करते हैं तो वहां पे विद का प्रयोग करते हैं। देखो कितना अजीब लगेगा सुनने में। देखो सही जवाब क्या है इसका, सही जवाब है he killed him with a gun, he killed him with a gun. उसने एक, उसे एक बंदूक से मारा, लेकिन हमारा दिमाग एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, अरे नहीं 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 विद कैसे आ जाएगा, विद का मतलब तो होता है ना के साथ, इसकी हिंदी तो ये हो गई उसने उसे बंदूक के साथ मारा। अरे दिमाग की मत सुनो, ग्रामर की सुनो, ग्रामेटिकली यही करेक्ट है। नहीं मेरी नहीं मानने, अरे भाई तू पता कर लो, किसी और से कर लो, ठीक है प्लीज, लेकिन मानो मैं, मैं, मैं खूब रिसर्च करके लाता हूं। तो ये भी याद रखिएगा, सही है। He killed him with a gun. ऐसे आप चक्कू से कुछ काट रहे हैं तो वो भी औजार या हथियार की कैटेगरी में आता है, विद आएगा उसमें। पेचकस से कुछ खोल ले, प्लास से कुछ काट रहे हैं, आरी से कुछ काट रहे हैं, भैया सब हथियार हो जा रहे हैं, विद ही लगाना, इससे सही कर लो। अब नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है ads are coming, ads are coming. इसका हिंदी में मतलब है कि एड आ रहे हैं। कब यूज करते हैं? टीवी पे, जैसे टीवी, यूट्यूब पे भी, हाँ फेसबुक पे भी, हाँ ठीक है, एड आ रहे हैं। तो जब एड आते हैं तो हम कहते हैं एड आर कमिंग, अभी एड आ रहे हैं, एड आ रहे हैं, ad are coming, ad are coming. भैया ओ भाई नहीं, कम नहीं आएगा एड के साथ, ये गलत है, ये रॉन्ग है। एड्स आर कमिंग नहीं या एड इज कमिंग जो भी है, ऐसे नहीं, एड कभी भी कम नहीं होते, रन होते हैं, रन। तो इसका सही आंसर होगा ads are running, ads are running. ऐसे भाई मेरे यूट्यूब चैनल पे ऐड आ रहे हैं, पैसे आएंगे, ads are running on my YouTube channel. भाई अभी टीवी पे ऐड आ रहे हैं, अभी चैनल बदल दे, ads are running on TV, change the या स्विच द चैनल. भाई फेसबुक वीडियो पे भी ऐड आ रहे हैं मेरी तो, तो जहां भी लगाना ऐड आ रहे हैं, एड्स आर रनिंग, कमिंग फमिंग नहीं, कहीं से आ नहीं रहे वो। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है I am handling a shop, I am handling a shop. इसका मतलब होता है कि मैं एक दुकान चला रहा हूं, हैंडल कर रहा हूं, है ना। जैसे आपकी कोई दुकान वगैरह है, ये दुकान को हटा दो, बिजनेस है, कोई स्कूल है, कॉलेज, कुछ भी, मतलब जो बिजनेस है आपका, आपका कारोबार है, तो यहां मैंने दुकान का एग्जांपल ले लिया, तो आपको लगता है कि चलाने के लिए हैंडल, क्योंकि उसे हैंडल करना होता है, रॉन्ग है। किसी भी कारोबार को चलाने के लिए अंग्रेजी शब्द रन का प्रयोग करना पड़ता है। अभी ये रन दोबारा से आ गया, अभी एक चीज का और साथ था, अभी पहले हमने सीखा था run. So I am handling a shop नहीं, I am running a shop, I am running a shop. ऐसे आपका स्कूल है तो ये नहीं आई I am handling school, ऐसे नहीं, I am running an school, I am running a school, मैं एक स्कूल चला रहा हूं। मेरा एक ऑफिस है, I am running an office, ऐसे। तो ये करेक्ट वे है, इसको भेजे में बाढ़ लो। नेक्स्ट वाला देखिए, और भैया नेक्स्ट वाला है I am eating the medicine, I am eating the medicine, यानी कि मैं दवाइयां खा रहा हूं। अब दवाई खाते हैं तो I am eating ही लगाएंगे, खाने को और क्या बोले, कुछ और थोड़ी बोलेंगे। लेकिन दिमाग में ये बात डाल लो, चाय कॉफी और दवाई, ये तीन चीजें ऐसी हैं जो एक आती है दूसरी, ये तो कहीं और पहुंच गए। चाय कॉफी और दवाई, ये तीन चीजें ऐसी हैं जिन्हें खाने के लिए या पीने के लिए आपको ना ईट लगाना है ना ड्रिंक लगाना है, टेक लगाना है। जैसे मैं टेक लगा के खड़ा हो गया, ऐसे टेक लगाना है, ठीक है ना, खड़े हो जाओ, मैं टेक लगाने का अलग ही मजा है। चलो तो टेक लगाना है, तो यहां पे हम इसे इंग्लिश में कहेंगे I am taking, I am taking the medicine, I am taking the medicine, यानी कि मैं दवाइयां ले रहा हूं, खा नहीं रहा हूं, ऐसे। तो इस गलती को भी दूर कर लीजिए। और दवाइयों के साथ पहली बात तो मैं आशा करता हूं कभी आपको दवाइयां खाने या लेने की कभी जरूरत ना पड़े, ऐसे हंसते रहिए। चलिए गए, रुक जाओ, बस आज के लिए इतना ही। लेकिन आपके लिए common error ढूंढने वाली क्लास है, आई मीन एक होमवर्क आपको दे रहा हूं। आज की इस क्लास में हमने ढेर सारे ऐसे कॉमन वाक्य समझे, सीखे, जिन्हें मैंने आपको सिखाया था, जिन्हें मैंने आपको बताया कि ये गलतियां हम करते हैं, इन्हें आप दूर कीजिएगा। और आप भी बताइएगा अगर आपको लगता है कि आपकी लाइफ में ये पहले आप ऐसे बोलते थे लेकिन आज आपको पता चल गया कि ये ऐसे नहीं ऐसे बोलने हैं। चलिए अब आपके लिए होमवर्क है, होमवर्क लगाऊं मैं। यहां पर एक सेंटेंस लिखा हुआ है, इस सेंटेंस में एक गलती है और इस गलती को आपको पकड़ना है। लेकिन कमाल की बात यह है कि मैं चालाक बहुत हूं, ये एक वीडियो तो देख ली, दूसरी दिखाए बिना छोड़ूंगा नहीं। मतलब कहने का यह है कि इसके अंदर जो गलती है वो इस वीडियो में नहीं बताई गई है। इसकी गलती बताने के लिए आपको आर्टिकल वाली वीडियो देखनी पड़ेगी, क्योंकि आर्टिकल में ए, एन और दा का इस्तेमाल मैंने सिखाया है। आप दो काम कर सकते हैं, या तो यूट्यूब पे सर्च कीजिए आर्टिकल बाय sartaz sir या sartaz sir आर्टिकल वीडियो, कुछ भी टाइप कर लीजिए मेरा नाम और आर्टिकल डाल के, तो आ जाएंगी दो तीन वीडियो, कोई सी भी देख डालो, या फिर लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहां से भी आर्टिकल वाली वीडियो देखकर इसका आंसर कीजिएगा। और अगर आपको बिना देखे आता है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर आंसर पोस्ट कीजिएगा, ये बहुत जरूरी है आपके लिए। चलिए गाइस आज के लिए इतना ही। I am sure आपको मजा आया होगा। और बहुत ही जल्द मेरा एक कोर्स लॉन्च होने वाला है उन लोगों के लिए जो जीरो से इंग्लिश सीखना चाहते हैं, बिल्कुल देसी स्टाइल में, अपनी भाषा में, हिंदी में, और उनके लिए बहुत काम की चीज है। इस कोर्स का जल्दी ही मैं आ, वो करूंगा, लॉन्चिंग करूंगा इसकी, मैं आपको जरूर बताऊंगा, बुलाऊंगा भी, लड्डू वड्डू खिलाएंगे, ऑनलाइन हो रहा है वैसे। अब जाओ इस वीडियो के सबके साथ शेयर करना, जाते जाते एक टुच्चा सा लाइक देकर जाना।